Hey guys, welcome back to my channel. और कैसे हो आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, क्योंकि अब फिर से ये पूछना पड़ेगा इसलिए क्योंकि फिर से कोरोना आ गया है दस्तक देते हुए। तो प्लीज़ आप लोग सेफ रहें, मास्क यूज़ करें, बाहर जाएं, बाहर से घर में आए तो सैनिटाइज़र यूज़ करें, गर्म पानी पिए, स्टीम ले। अगर थोड़ा सा भी आपको ऐसा लगता है कि सर्दी खांसी हो रहा है तो तुरंत डॉक्टर के पास जाएं, चेकअप कराएं, इग्नोर ना करें, ठीक है। और जिनका दो वैक्सीन कंप्लीट हो चुका है तो थर्ड जो बूस्टर है वो लेने की कोशिश करें, ठीक है। तो अभी मुझे भी लेना है क्योंकि, और <laughs> आप इसको इग्नोर करना क्योंकि ये जब से आई तब से ऐसे ही पड़ा है और अभी शक्ल थोड़ी आपको अच्छी लग रही होगी। इससे पहले एक ब्लॉग का एंड किया, जो ब्लॉग आपने, आप देख चुके होंगे क्योंकि पब्लिश करके मैं गई थी शावर लेने। और बस अभी बस रेडी होना है क्योंकि आज जा रही हूँ मैजेस्टिक थोड़ा सा घूमने, क्योंकि घर में बैठ के क्या ब्लॉग बनाऊँ कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो थोड़ी चीज़ें लेनी थी मैजेस्टिक से, वहाँ मार्केट लगता है, हमेशा ही लगता है, तो वहाँ जाऊँगी अभी। तो अभी रेडी हो रही हूँ, अभी बज रहा है तीन, तो तीन साढ़े तीन तक निकलूंगी यहाँ से, बस से जाऊँगी तो एक घंटा लगता है जाने के लिए, जैसे बॉम्बे जैसा ही है वो भी। तो हो सकेगा तो मैं शूट करूँगी, ठीक है। तो बस ऐसे ही। और अभी शक्ल कैसी लग रही है ज़रूर कमेंट करके बताना। आज धूप भी अच्छी खासी हुई है और आईब्रोज वगैरह मैंने फिल कर लिया है, बिंदी लगा लिया, सिंदूर लगा लिया, लिपस्टिक लगा लिया, लिपस्टिक मतलब लिप बाम लगा लिया। अभी इस पर मैंने बेटनोवेट सी लगाया था तो काफ़ी हद तक अभी ठीक है। तो बस अभी मुझे ड्रेस चेंज करना है तो बैग में से अभी ड्रेस निकालूंगी कि मैंने जीन्स वगैरह लेके गई थी तो उसी के अंदर है। तो अभी फ़िलहाल, और मैं आपको बता दूँ, अ, मैं एक, अ, दो तीन वीडियो आपको ऐसे बताऊंगी क्योंकि इंस्टा पे मुझे बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं, कमेंट में लोग पूछ रहे हैं दीदी हमें अपना चैनल बनाना है, हमें कुकिंग आता है, अ, हमें ब्लॉगिंग करना है, तो कैसे हम लोग करें, प्लीज़ आप थोड़ा सा नॉलेज दीजिए कि आपने कैसे स्टार्ट किया था, आपको कैसे आइडिया आया और मेरा, मेरा चैनल मैंने कैसे बनाया, तो वो सारी चीज़ें तो मैं शेयर करूँगी। तो आज देखिए, आज एक और ट्राइपॉड मैंने मंगाया है जिस पे मैंने मोबाइल लगा के, अ, अभी बात कर रही हूँ आपसे। बहुत अच्छा है। और ये ट्राइपॉड मुझे चाहिए था क्योंकि बड़ा वाला ट्राइपॉड मैं कैरी नहीं कर सकती थी, और जो सबसे बड़ा है मेरे पास अराउंड वो मैंने लिया था कुछ थ्री साढ़े तीन हज़ार का वो ट्राइपॉड, ट्राइपॉड लिया है। यानी वो ट्राइपॉड मैंने इसलिए थे, लिया था कि, कि हैवी कैमरा वगैरह भी, अ, उस पर डाल सकते हैं, लगा सकते हैं, और इस ट्राइपॉड पे गो, गोप्रो वगैरह इस पर लगा के ब्लॉगिंग कर सकते हैं। तो मैं सारा ही बताऊंगी, और अगर आपको जानना है तो ज़रूर कमेंट करना, तो उसकी वीडियो मैं जल्दी बनाऊंगी, क्योंकि टेक्निकल वीडियो बनाने के लिए ना थोड़ा वैसा सेटअप, मतलब आपको बताने के लिए थोड़ी चीज़ें सारी जमा करनी पड़ती है कि मैंने कैसे क्या शूट किया, कैसे क्या चालू किया, और थोड़ा सा हाथ मेरा लंबा भी हो रहा है इससे। <laughs> तो जब भी मैं कोई नई चीज़ लाती हूँ तो आपके साथ ज़रूर शेयर करती हूँ, और बहुत ही अच्छा लगता है कि जैसे मैं आप अपनी एक फैमिली को बता रही हूँ, वैसे भी आप लोग मेरी फैमिली हो, आपके जरिए ही मैं दो पैसे कमा रही हूँ। अगर आप मेरी वीडियोस नहीं देखते, मेरी रेसिपीज ट्राई नहीं करते या मेरा दिनचर्या नहीं देखते तो शायद मैं इस मुकाम पे भी नहीं रहती, ठीक है। और अकेले रहने का तो मैं कभी ज़िंदगी में सवाल ही नहीं उठता। तो ये सब आप लोग की मेहरबानी है, thank you so much.
और जल्दी ही मैं वो वीडियो बनाऊंगी कि मैं अपनी कुकिंग वीडियो कैसे शूट करती हूँ। और जिनके पास ट्राईपॉड नहीं है वो भी बताऊंगी, वो भी मेथड बताऊंगी। और जिनके पास ट्राईपॉड है और जो, और जो अफोर्ड कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर है ना गांव में जो औरतें रहती हैं कुछ नहीं कर सकती, तो जो बल्कि वो लोग खाना इतना अच्छा अच्छा बनाते, तो वो चूल्हे की रेसिपी भी आपके साथ शेयर कर सके, ऐसी वीडियो मैं आपको बना के दिखाऊंगी कि आप लोग ऑन खुद का एक चैनल कैसे बना सकते हैं, ठीक है। तो अभी उसको अनपैक करना है और इसमें अभी दूसरे कपड़े भरने हैं, क्योंकि फिर मुझे कहीं निकलना है और कहाँ निकलना है ये तो आपको पता चलेगा ही, और फिर आप मुझे बताना, ठीक है। क्या बताना वही तो मैं भूल गई। तो अभी चलिए फटाफट मैं रेडी हो जाती हूँ, फिर निकलने का टाइम मिलती हूँ। बाय। ही गाइस, फाइनली मैं रेडी हो गई हूँ। लाइनर वगैरह लगा के थोड़ा सा कॉम्पैक्ट लगाया है और थोड़ा सा मस्करा लगाया, लिपस्टिक लगा लिया और वॉच पहन लिया है। अभी खाली जीन्स और टी शर्ट पहनना है, फिर उसके बाद निकल जाऊंगी, ठीक है। तो फिर बाहर मिलते हैं हम लोग। और फाइनली मैंने कपड़े वगैरह चेंज कर लिया है। तो मैं निकलने से पहले हमेशा ही मैं कभी भी कहीं बाहर जाती हूँ तो निकलने से पहले मैं एक गिलास पानी पी लेती हूँ। वो भी अभी इस समय कोविड का फिर से चालू हो गया है तो मैं गर्म पानी पी के निकलती हूँ और कोशिश करती हूँ कि साथ में गर्म पानी भी लेके जाऊँ, क्योंकि आपको पता है कि मेरी तबीयत अभी ठीक नहीं है, थोड़ी बहुत अभी ठीक हुई है तो भी मैं ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहती। तो फाइनली अभी चाबी वगैरह लेके मैं घर से बाहर निकल जाती हूँ और, और क्या फिर ऑटो पकड़ूंगी अपना। मैंने उबर बुक कर लिया है तो नीचे ऑटो आ चुकी है और मैं कहाँ जा रही हूँ ये आपको जब जाऊँगी तब आपको दिखाती हूँ। तो चलिए फटाफट चलते हैं और ऑटो में बैठते हैं। तो यहाँ फाइनली मेरी ऑटो आ चुकी थी और मैंने अपना बैग ले लिया है। मैं हमेशा एक बैग कैरी करती हूँ साथ में। आप भी कोशिश करें कि अगर बाहर निकलते तो एक बैग कैरी करें, नहीं तो आप कोई भी चीज़ें शॉपिंग करेंगे ना तो आपको कैरी बैग के पैसे देने होते हैं। और चाहे डी मार्ट हो चाहे कोई भी शॉपिंग मॉल हो, वहाँ पे अभी आजकल कैरी बैग के पैसे लगते हैं। इसीलिए मैं छोटा बैग ले लेती हूँ। उसके जो बैग मैंने लिया है उसके अंदर भी एक दो छोटे छोटे बैग मैंने घड़ी करके रख लिया है, क्योंकि अभी मैंने कुछ डिसाइड नहीं किया कि मैं कहाँ जा रही हूँ। खाली मैं इतना ही मैंने आपको बताया है कि मैं मैजेस्टिक जा रही हूँ, लेकिन मैजेस्टिक से फिर मेरा प्लान चेंज हो गया था। आ, मैंने सोचा था मैजेस्टिक से ही मैं शॉपिंग कर लूँगी, बट मैंने सुना कि लुलु मॉल में काफ़ी अच्छा डेकोरेटिंग हुआ है थर्टी फर्स्ट का और क्रिसमस का, तो मुझे फिर रहा नहीं गया। मैं यहाँ पे अपनी फ्रेंड का वेट कर रही हूँ, वो आएगी फिर मैं उसके साथ जाऊँगी। तो यहाँ Majestic bus stand bus stand पे मैं आ गई हूँ और मेरे घर से मैजेस्टिक कम से कम एक डेढ़ घंटा लगता है मुझे ऑटो में आने के लिए, यानी ऑटो का चार्ज होता है मेरा साढ़े चार सौ या चार सौ। मैंने आई थी तभी चार सौ रुपया पे किया था। तो यहाँ पे मैं आ गई हूँ और वेट कर रही हूँ।
क्योंकि उसकी ऑफिस छूटी नहीं थी, तो मैं उसका वेट कर रही थी कि अपनी ऑफिस से आए फिर हम लोग जाए। तो हम लोग, अ, ये बेसमेंट से निकल रहे हैं। मैंने सोचा था यहाँ पे शॉपिंग करूँगी, बट, अ, मुझे ज़्यादातर रोड पे शॉपिंग करना मुझे नहीं जमता है, बाकी अपनी अपनी चॉइस होती है। तो यहाँ पे फ़िलहाल लुलु मॉल आ चुकी हूँ और ये बैंगलोर का सबसे बड़ा मॉल है। इस मॉल में मैं और एक बार आई थी जब मैं घर रेंट पे ढूंढ रही थी, तब मैं आई थी और, अ, मैं लुलु मॉल गई थी, लेकिन तब इतना डेकोरेट नहीं किया था और कुछ कुछ काम बाहर का चालू था, लेकिन अभी पूरा कंप्लीट हो चुका है। आप देख सकते हो कितना बड़ा क्रिसमस ट्री बनाया है, बहुत सी ऐसी चीज़ बनाई है जो देखने जैसी है। और यहाँ पे आने के बाद से काफ़ी सारा सेल भी लगा था, तो मैंने सेल में से भी कुछ चीज़ें ली, कुछ चीज़ें मॉल में से ली। मतलब इसी मॉल में आपको काफ़ी ज़्यादा शॉप मिल जाएंगे अलग-अलग वैरायटीज़ के। तो एंट्रेंस में ही ये देखिए, एंट्री करते वैसे कुकी, अ, कुकी वगैरह ये सारे बिस्किट्स वगैरह के शॉप थे, तो मैंने रिकॉर्ड कर लिया। मॉल में आना मतलब मॉल को पूरा विज़िट किया है मैंने। मैं वो उस टाइम I थी ना तो मैंने पूरा विज़िट नहीं किया था, एक या फ्लोर या मैं खाना खा के ही गई थी, बस मैंने पूरा विज़िट नहीं किया था। बट, अ, यहाँ पे ऐसा है ना कि अगर आपका बाहर से कोई लगेज भी है ना, तो आप लगेज को काउंटर पे रख के टोकन लेके पूरा मॉल आराम से घूम सकते हो। बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा अच्छा था। और ये कार और बाइक के साथ ना <laughs> मैं वीडियो बना रही थी और आप देख सकते हो लुलु लिखा हुआ है। और सच बोलूँ ना तो मैं मॉल वगैरह इतना जाना पसंद नहीं करती हूँ, लेकिन इसकी डेकोरेटिंग और इसमें जो सिंगर थे ऊपर, अ, टॉप फ्लोर पे, टॉप फ्लोर पे या थर्ड फ्लोर पे सिंगर थे, बहुत अच्छा गाना गा रहे थे और, अ, काफ़ी लोग भी थे, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। और सेल में से मैंने क्या-क्या लिया और क्या-क्या चीज़ें ली है वो मैं घर आके भी दिखाऊंगी। तो देखिए यहाँ पे जो ब्रांडेड बैग थे ये फिफ्टी परसेंट ऑफ थे, बट मैंने यहाँ से नहीं लिया। मैंने जो बैग लिया है वो मेट्रो से लिया है, मुझे मेट्रो का बैग अच्छा लगा था। और साथ में यहाँ पे नायका पे भी ऑफ़र था, नायका में भी बहुत सारे प्रोडक्ट थे, तो बट नायका से मुझे नेल पॉलिश लेना था, बट मैंने नहीं लिया क्योंकि मुझे, मुझे ना जेल नेल पॉलिश करवाना है यूवी लाइट वाला। तो मैंने सोचा कि मैं खुद परचेज़ करूँ और मैं, अ, उसकी एक वीडियो बनाऊँ ताकि आपको पता चले कि जेल नेल पॉलिश हम घर पे भी कैसे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको सीखना है तो ज़रूर कमेंट करना, वैसे तो मैं वीडियो शेयर करूँगी। और यहाँ पे नीचे देखिए गिफ्ट्स वगैरह सारे रखे थे, कुछ तो ऑफर चल रहा था। और यहाँ पे देखिए मैं मेट्रो में आ गई हूँ और यहाँ से मैंने, अ, स्लिम बैग लिया था क्योंकि मैं, मैंने आपको पहले ही बताया कि मुझे कहीं जाना है फिर से, तो मेरी जो बैग थी ना वो ख़राब हो गई थी क्योंकि इस समय मैं बॉम्बे गई थी ना, तो बॉम्बे में मेरा जो पहले वाला बैग था वो टूट गया था, तो मैंने फ्रूटी का बैग लिया था, अ, ओरिफ्लेम का। तो वो बैग में भी ना तो टैग वगैरह निकल गया है, अच्छा नहीं लगता है कहीं लेके जाने पे। तो यहाँ पे देखिए ऊपर आ गई तो भूख बहुत तेज़ लगी थी और मतलब मैं काफ़ी देर से निकली थी, मैं साढ़े तीन चार बजे मैं निकली थी।
और मैं मैजेस्टिक पहुंची थी और मुझे लगता है साढ़े पाँच छः बजे, मतलब थोड़ी थोड़ी शाम हो गई थी, मैं ऐसे पहुंची थी। तो अभी भूख लग गई थी तो सबसे पहले मैं टॉप फ्लोर पे आई, मैंने खाना खाया और खाना मतलब छोले भटूरे खाए। और यहाँ पे पूरा कैमरे से रिकॉर्ड कर रही हूँ कि आपको बता दूँ कि अगर आप लुलु मॉल आओ ना तो लुलु मॉल में बहुत सी वेज और नॉन वेज की इतनी वैरायटी है, इतनी चीज़ें हैं कि आप मतलब मतलब आप चूज़ करो कि आपको क्या खाना है। लेकिन बहुत ज़्यादा है और थोड़ा एक्सपेंसिव है। अ, ऐसे नहीं है कि ल-, मतलब बोलते हैं ना कि थोड़ा पैसा लगता है, जो चीज़ें हम बाहर पचास रुपये में खाते हैं यहाँ का एक का दो देना पड़ता है। तो यहाँ पे फ़िलहाल मैं छोले भटूरे खाऊंगी और एक मस्त कड़क वाली चाय पीऊँगी, क्योंकि गुरुवार था इसके लिए मैंने नॉनवेज नहीं लिया, क्योंकि मैं गुरुवार को ऑलमोस्ट नॉनवेज नहीं खाती हूँ, आपको पता होगा। और सच बोलूँ तो कभी-कभी ऐसा होता है ना कि अकेले-अकेले घर में रहने रहते हैं और चार पाँच दिन के बाद आप घर से बाहर निकलते हैं तो फिर, अ, थोड़ा अच्छा लगता है। तो मुझे भी वही हो रहा था। और फिर यहाँ पे मैंने अपना एक मेट्रो से बैग ख़रीद लिया था और यहाँ पे, अ, सब बैठे थे, सब खा पी रहे थे और काफ़ी ज़्यादा रश था। ऐसा लग ही नहीं रहा था कि कोविड <laughs> बेंगलुरु में मिल रहे हैं, मतलब कोविड के पेशेंट मिल रहे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा क्राउड था, बहुत ज़्यादा। अभी तो थर्टी फर्स्ट भी आने वाला है, तो थर्टी फर्स्ट के लिए नीचे स्नैक्स, केक्स वगैरह इतनी सारी चीज़ें मतलब थी कि आपको चूज़ करना, मतलब आप कंफ्यूज हो जाओगे कि क्या लेना है क्या नहीं लेना है। तो यहाँ पे, अ, मेरी फ्रेंड को बोल रही थी ये सारा शूट करने के लिए, क्योंकि, अ, मुझे शॉर्ट्स वीडियो भी बनानी थी। अगर आपने शॉर्ट्स वीडियो नहीं देखी है तो फूडी एस एस पे, फूडी एस एस पे सॉरी, अ, seema food recipe पे अपलोड की है, तो आप लोग चेकआउट कर लेना। अ, सारी वीडियोस मैंने अपलोड कर दिए, मैंने एक दिन में छः वीडियो अपलोड की है और कोशिश कर रही हूँ बहुत ज़्यादा, मतलब मेरे पास हंड्रेड से ज़्यादा वीडियो है शॉर्ट्स की। और यहाँ से मैंने थोड़ी बहुत चीज़ें ली, अ, जैसे वो हेयर रिमूवल जो आता है ना, थ्रेड, फेस वैक्सिंग करने का जो रेज़र आता है वो लिया मैंने। फिर, अ, मैंने टैन रिमूवर क्रीम लिया, उन्होंने ऐसा डेमो दिया कि मुझे लेने पे मजबूर हो गई। कभी-कभी कोई ऐसा इंसान मिल जाता है ना कि आपको कोई डेमो दे दे, सेल्समैन इतना अच्छा होता है कि, अ, आपको बट मतलब, अ, बताते हैं कोई चीज़ और अपनी बातों में ऐसा खींच लेते हैं कि वो प्रोडक्ट आपको लेने पे मजबूर हो जाते हैं। तो यहाँ पे सेल्समैन नहीं, सेल्स वुमन थी जो मैं खाली देख ही रही थी और देखते देखते उन्होंने दो प्रोडक्ट मुझे बेच दिया। अ, अच्छा, मैं भी कभी ऐसे जब मैं अपने पार्लर में सामान रखती थी तो मैं भी ऐसे ही कस्टमर को मतलब ये करती थी और वो प्रोडक्ट ले लेते थे। क्या होता है ना, जब बिज़नेस करना होता है ना तो आपकी बातों में वो अंदाज़ होना चाहिए कि चीज़ें नहीं बिकने वाली वो बिक जाती है। तो देखिए ये मैंने लिया और ये टेन रिमूवल दिखा रहे थे तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी था तो मैंने ले लिया। ए डी एस का था, ए डी एस का आपको शायद से मुझे लगता है ना अमेज़ॉन वगैरह पे भी मिल जाएगा। मैं वो बॉक्स दिखाऊंगी जो मैंने लिया है, क्योंकि घर आने के बाद से जो जो सामान लिया था सारी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगी। तो चलिए फटाफट ये टेंट रिमूव करा लेते हैं और उसके बाद आगे मैं दिखाती हूँ।
और ये सारा सामान लेने के बाद से वापस से मैं मैकडी गई, मैकडी से हेज़ल नट लिया मैंने और ये बहुत ज़्यादा अच्छा था। बट क्या करूँ, मैंने जस्ट टेस्ट किया इसके अंदर से क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ठंडा था और टेस्ट तो बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन ठंड के वजह से मैंने पूरा नहीं पिया, फिर मैंने मेरे फ्रेंड को दे दिया। और सच बोलूँ तो मुझे पीने का बहुत ज़्यादा मन हो रहा था क्योंकि इस समय ना गरम-गरम सारी चीज़ें खा के पी के मेरे को ना बहुत ज़्यादा ना ऐसा लग रहा है कि कब मैं ठंडा पीऊँ। और ये एक स्टैचू बनाया था जो बात कर रहा था, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था। अच्छा, मैंने पूरा मॉल इसमें मैंने दिखाया है, साथ में इसमें जो सुपरमार्केट है वो भी दिखाया है। सुपरमार्केट से मैंने बहुत सारी चीज़ें ली हैं। और देखिए यहाँ पे सॉन्ग चल रहा है और बट मैं सॉन्ग डाल नहीं सकती, नहीं तो कॉपीराइट आ जाएगा। उसके बाद से पूरा मतलब fourth floor, third floor, second floor और फर्स्ट फ्लोर पूरा एक्सप्लोर करने के बाद से मतलब मैं सारी चीज़ें घूम के उसके बाद से अभी मैं नीचे जा रही हूँ। नीचे मुझे एक्चुअली सुपरमार्केट से सामान लेना था, जैसे मेरे पास कपड़े धोने वाले पाउडर नहीं थे। मैंने सोचा अब मॉल में आ ही गई हूँ तो सारी चीज़ें ले लेती हूँ, लेकिन मॉल में जाने के बाद मेरी आंखें तो खुली की खुली रह गई। मैं इतना मॉल गई हूँ लेकिन ऐसा मॉल मैंने अभी तक नहीं देखा। क्योंकि इतनी वैरायटी यहाँ इंडिया से लेके फॉरेन तक की सारी वैरायटी इसके अंदर है। बर्तन, सारी चीज़ें, मट्टी के बर्तन, आपको जैसे बर्तन चाहिए, जो भी प्रोडक्ट चाहिए, सारे प्रोडक्ट इसके अंदर अवेलेबल है। मैं कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं बना रही हूँ, मैं तो खुद के पैसे लगा के गई थी घूमने के लिए। और यहाँ पे अभी मैं अंदर जा रही हूँ सारा लगेज वगैरह रखने के बाद से। एक दो क्लिप आगे पीछे हुई है तो प्लीज़ आप लोग एडजस्ट कर लेना, क्योंकि इतनी सारी क्लिप थी ना कि कब कैसे ऐड करूँ मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था। और सच बोलूँ, जो भी बैंगलोर, बैंगलोर में है और लुलु मॉल घूमे हैं तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताना कि आपको कैसा लगा। अच्छा, यहाँ पे वेजिटेबल, डेट्स, ड्राई फ्रूट्स और पिकल और बहुत सारी चीज़ें, मीट की बहुत सारी वैरायटी है। ये देखिए पूरा ड्राई फ्रूट कलेक्शन था यहाँ पे, मतलब मैंने कुछ कुछ तो देखे भी नहीं, ऐसे ऐसे ड्राई फ्रूट्स थे और सब में ड्राई फ्रूट भरे हुए थे। और अलग-अलग स्टेट के, अलग-अलग कंट्री के जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं ना, सारा नाम के साथ, प्राइस के साथ लिखा हुआ था। सबसे ज़्यादा मैंने शौक तब हुई जब ट्वेंटी प्लस, मतलब बीस से भी ज़्यादा डेट्स अलग-अलग स्टेट के, अलग-अलग कंट्री के डेट्स वहाँ पे अवेलेबल थे, यानी खजूर। और आप देख सकते हो कि ये न, क्या इसको न, नटेला बोलते हैं ना, पूरा नटेला से स्मॉल से लेके बिग साइज़ तक पूरा रैक भरा हुआ था। और मुझे सच बोलूँ ये मॉल बहुत अच्छा लगा। अभी मैंने तो डिसाइड किया है कि मैं बैंगलोर में हूँ तो कभी घर की कोई भी चीज़ें लेनी हो तो मैं लुलु मॉल ही आऊँगी, भले ही वो मुझे बस में क्यों ना आना पड़े, लेकिन यहाँ पे मुझे सारी चीज़ें मिल जाएगी। और यहाँ पे देखिए इतनी वैरायटी, फ़िश, क्रैब और, अ, मीट, चिकन और इवन कड़क सिंह का अंडा, क्या कड़क।
जो ब्लैक चिकन होता है ना, कड़क सिंह बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसे, उसका एग यहाँ अवेलेबल था यहाँ पे। और ये यहाँ पे ना सुपरमार्केट में नॉनवेज का ऐसा अलग ही है, लेकिन बिल्कुल भी बाहर के ऐसा स्मेल नहीं है। जो वेजिटेरियन है वो भी इसके अंदर घूम रहे थे, नॉन वेजिटेरियन वो भी घूम रहे थे। और जो गोट मीट था, गोट मीट मुझे ना यहाँ पे बहुत अलग-अलग मतलब जो भी पार्ट्स चाहिए वो नहीं मिलते थे। यहाँ पे हर एक चीज़ अवेलेबल है। इवन रैबिट मीट भी था जो खाते हैं वो भी था, लेकिन जो भी बीफ वगैरह नहीं था यहाँ पे। मैंने ये देखा कि खाली जो नॉर्मल है गॉट गोट मीट, रैबिट, ये सारी चीज़ें, चिकन और चिकन की बहुत सारी वैरायटीज़, सारी चीज़ें थी। और क्या बोलते हैं, टर्की चिकन, वो सारी चीज़ें थी। अगर आपको पता है टर्की चिकन किसे बोलते हैं तो कमेंट करके बताना। यहाँ पे देखिए होल चिकन भी था, सारी चीज़ें। और बनाना की इतनी वैरायटी मैंने नहीं देखी थी। फ्रूट्स में इतनी सारी वैरायटी थी, इतनी सारी। इवन जो चिली होती है, चिली की कम से कम 10-12 वैरायटी होगी जो मैंने और किसी मॉल में नहीं देखा था। और सारी सब्जियाँ इतनी फ्रेश, इतनी फ्रेश कि ऐसा लग रहा था ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ। लेकिन मैंने इतनी चीज़ें नहीं ली वेजिटेबल में, क्योंकि मुझे फिर फ्रिज खाली करके फिर जाना है। अभी मेरी टिकट भी आ गई है, मैं आपको बाद में बताऊंगी कि मैं कहाँ जा रही हूँ और कितने तारीख की मेरी टिकट है। जब जाऊँगी तो आपको ब्लॉग मिल जाएगा। और यहाँ पे देखिए ब्लैक पेपर पूरा फ्रेश था ये, और बट मैंने लिया नहीं। मैंने सोचा कि अब जब रिटर्न आऊँगी ना तब मैं इसको लूँगी और यहाँ से थोड़ी सब्जियाँ लेके जाऊँगी और पिकल वगैरह बनाऊँगी। बहुत सारी चीज़ें थी, मैं तो बोल रही हूँ लेकिन सच बोलूँ तो बहुत सारी चीज़ें थी। अगर आप बेंगलोर में हैं और लुलु मॉल नहीं गए तो आप एक बार ज़रूर जाइए और वहाँ पे आपको जो भी चीज़ें चाहिए सारी चीज़ें मिलेंगी और एकदम रीजनल रीजनेबल प्राइस में था। मुझे लगा पिकल वगैरह काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होगा, बट इतना कॉस्टली नहीं था। मुझे ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का एक डब्बा पड़ा, कुछ टू फिफ्टी ग्राम। और ये देखिए, ये चिली जो मैं बात कर रही थी ना, चिली बहुत ज़्यादा स्पाइसी था, भले ही छोटे छोटी थी लेकिन बहुत ज़्यादा। और ये देखिए चिली की इतनी सारी वैरायटी और सारे नाम मेंशन थे कि ये कौन से स्टेट का है, किधर का है, कौन सी चिली किसको बोलते हैं। मतलब ये पेपर में भी अलग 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 था। हम तो नॉर्मल रेड येलो ग्रीन करके लेके आते ना, लेकिन इसमें सब मेंशन किया हुआ था। और देखिए यहाँ पे ब्लैक चिकन, इसका भी पूरा एग वगैरह रखा हुआ था, लेकिन स्टॉक आउट था। मुझे ये अंडा चाहिए था एक वीडियोस बनाने के लिए, रेसिपी बनाने के लिए, लेकिन मुझे नहीं मिला, यहाँ पे स्टॉक आउट हो चुका था। और यहाँ पे जो अरबी और बाकी चीज़ें होती है ना, सारी चीज़ें यहाँ पे थी। और मुझे बहुत सारे नाम नहीं पता, लेकिन यहाँ पे लहसुन भी अलग अलग, देखिए डेट्स के कितनी सारी वैरायटी थी, इतनी सारी, और सारे पे नाम मेंशन था कि कौन से स्टेट का है, कौन से देश का है। जैसे होता है ना आलमंड, बादाम, ये सारी चीज़ें अलग अलग स्टेट के होते हैं ना, तो उस हिसाब से प्राइस लिखे हुए थे और बहुत ज़्यादा अच्छा था। तो अब मैं बोल बोल के बहुत ज़्यादा थक गई हूँ। और यहाँ पे ग्रेप्स ग्रेप्स भी दिखा रही हूँ आपको, बहुत ज़्यादा अच्छा था, बहुत ज़्यादा। और ये देखिए ऑरेंज, अवोकाडो, बाकी चीज़ें।
अच्छा, आप लोग मुझे ज़रूर बताना कि मैं जो मॉल की वीडियो बनाती हूँ आपको पसंद आती है कि नहीं। और यहाँ पे स्पेशली एक गार्ड, अ, रखा हुआ था कि कोई चखे ना, वहाँ पे लिखा हुआ था कि आपको ट्राई नहीं करना है, आपको अगर लेना है तो पैक करा सकते हो। बट, अ, मैंने सच में ये जो देख रहे हो ना, जो मैं हाथ लगा रही हूँ उसको मैंने खाया था, बट इसका टेस्ट है ना पता नहीं अजीब सा आ रहा था, वाइन के जैसा या कैसा, मैंने तो स-, म-, वैसा ही मुझे टेस्ट कर रहा था। और ऑरेंज की भी यहाँ पे बहुत सारी वैरायटी थी, माल्टा था, मा-, मिनी माल्टा था, सारी चीज़ें थी यहाँ पे, ग्रीन एप्पल, एप्पल, पता नहीं कहाँ कहाँ से फ्रूट आए थे और कैसे मैनेज करते हैं मैं तो वो सोच रही हूँ। लेकिन मैंने भी शॉपिंग कर ली। और यहाँ पे फ्रोज़न चिकन, मटन मिटन जो भी था सब मिल रहा था, नगेट्स वगैरह, चिकन वकन। मैंने तो कुछ नहीं लिया क्योंकि गुरुवार था और मैंने कुछ लिया ही नहीं। तो चलिए फटाफट आप देखिए और फिर मिलती हूँ आपको बाद में। और फाइनली यहाँ पे थर्टी फर्स्ट के लिए काफ़ी ज़्यादा केक वगैरह और डोनट्स वगैरह सारा इतना प्रिपरेशन करके रखे थे। बहुत अच्छा तैयारी था, मतलब अभी थर्टी फर्स्ट आने वाला है, बस अभी दो दिन का टाइम है, लेकिन सारी तैयारी और थर्टी फर्स्ट के लिए ऑफर्स भी चालू थे। बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और ये मैं यहाँ तो फाइनली मेरी शॉपिंग वॉपिंग हो गई है। मैंने ज़्यादा कुछ नहीं ख़रीदा तो भी मेरा बिल तीन चार हज़ार का बन गया। यानी टोटल मैं यहाँ पे आई हूँ तो और नहीं नहीं आना जाना सब पकड़ के मेरा छः से सात हज़ार खर्चा हो चुका है, जिसमें से जो सामान मेरे पास आप देख रहे हो वो सामान सिर्फ तीन हज़ार का है। बाकी जो खाना वाना खाई उसके बाद ये। तो घर आने के बाद से यहाँ पे मैं स्मॉल फ़िश फ्राई बना रही हूँ क्योंकि भूख बहुत तेज़ लगी थी और बाहर भी इतना खा लिया था और आते आते मुझे घर में दस साढ़े दस बज गए थे आराम से। तो मैं सोची थी कि आने के बाद मुझे फ़िश बनाना ही था, तो ये फटाफट आपको एक रेसिपी दे देती हूँ कि अगर आप जल्दी जल्दी में हो तो ये रेसिपी कैसे बना सकते हो। तो स्मॉल फ़िश बनाने के लिए मैंने यहाँ सरसों के दाने ले लिए, लहसुन ले लिया, काली मिर्च, अदरक और मिक्सी जार में इसे डाल दूँगी। साथ में इसमें लाल मिर्ची पाउडर डालूँगी। आपके पास सूखी लाल मिर्ची होल मतलब अक्खा है तो वो भी डाल सकते हो, नहीं तो पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। थोड़ा पानी डाल के मैंने पीस लिया है। साथ में मच्छी को थोड़ा सा वॉश कर लिया, क्लीन तो था ही ऑलरेडी। तो यहाँ पे देखिए नमक हल्दी डाल दिया है और जो गरम मसाला थोड़ा सा डाल दिया है, जीरा पाउडर डाल दिया है, धनिया पाउडर और उसके बाद से जो पिसा हुआ मसाला था वो डाल दूँगी और एक नींबू का रस डाल दूँगी। मैंने यहाँ पे फ्रोज़न लिया है, आप दूसरा कोई भी ले सकते हो, ये डाबर वाला है, आप फ्रेश लेमन ले सकते हो। इसको मिक्स करके दस पंद्रह मिनट रख दूँगी और उसके बाद से एक साइड मैंने राइस चढ़ा दिया है इसके साथ खाने के लिए। और ये फ़िश तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। और यहाँ पे ढक के रख दूँगी। साथ में देखिए यहाँ कढ़ाई रख दिया है मैंने और कढ़ाई में अभी तेल डाल दूँगी। तो यहाँ पे सरसों का तेल डाल दिया है मैंने और ये गर्म हो जाएगा तो अच्छे से मैं फ़िश को डायरेक्ट डाल दूँगी। अच्छा, अगर आप इसे तवे पे भी बना सकते हो, मैंने कढ़ाई में बनाया क्योंकि मैं जल्दी जल्दी में थी। आपको पता था कि मैं और तीन चार बजे से निकली थी और साढ़े दस हो गया था मुझे घर आने में, तो काफ़ी ज़्यादा थक गई थी। लेकिन कुछ भी हो जाए, मैं बाहर कितना भी खाऊं, मुझे घर का खाना चाहिए ही। मैं दोबारा बाहर का ऑर्डर करके नहीं खा सकती। ऐसा नहीं कि मैं ऑर्डर नहीं कर सकती, लेकिन क्या होता है ना, पेट नहीं भरता मेरा जब तक मैं घर का खाना नहीं खाऊंगी। तो यहाँ पे देखिए फ़िश को डालने के बाद से पाँच मिनट एक साइड कुक कर लिया है। और ये मच्छी ऐसी है ना कि आप कितना भी उल्टो पलटो ना तो ज़्यादा नहीं टूटता है। और यहाँ पे थोड़ा सा जब तक पानी सूख जाएगा तब मैं इसे बंद कर दूंगी। तो ये मच्छी बनने में मुझे लगता है दस या पंद्रह मिनट लगा है, खाली जितना टाइम आपको मसाला पीसने में और इसको पकाने में लगा है बस। मतलब ये रेडी हो गया था पंद्रह से बीस मिनट में आराम से रेडी हो गया था। इसके जगह पे आपके पास दूसरी कोई मच्छी है तो भी आप सेम तरीके से बना सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। और यहाँ पे देखिए ये हो गया था और मेरे पास सुबह की दो रोटी बची थी तो उसके साथ मैंने अभी थोड़ा खाया क्योंकि मुझे सच बोलूँ तो बहुत तेज़ भूख लगी थी। आने में मुझे एक डेढ़ घंटा लग गया था, तो इसीलिए।
तो यहाँ पे मैंने दो रोटी सर्व किया अपने लिए, मच्छी ले रही हूँ, मैं राइस से बाद में खाऊंगी। और एकदम मज़े लेके मैंने खाया, पहले सुकून से खाया और उसके बाद से फिर सारा सामान मैंने निकाला, क्योंकि सामान मुझे तुरंत निकालना पड़ा। जो पिकल मैंने लाया था ना, तो एक्चुअली विनेगर लीकेज हो रहा था, जो विनेगर में पिकल था तो वो लीकेज हो रहा था, इसलिए तो यहाँ पे फटाफट खा लेती हूँ और आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने जो आपको बताया ना कि ये आईब्रोज़ और जो छोटे फेशियल हेयर वगैरह रिमूव करने के लिए ये मैंने लिया है। फिर उसके बाद से एडीएस का दो ये टेन रिमूवल क्रीम ले लिया है। ये जेल है एक्चुअली, लगा के खाली घसना रहता है पाँच दस पाँच मिनट और पूरा टेन निकल जाता है। तो ये मुझे अच्छा लगा तो मैंने ले लिया। साथ में यहाँ पे मुझे मुकबंग वीडियो बनाने के लिए या प्लेटिंग करने के लिए शॉर्ट्स वीडियो अपलोड कर रही हूँ आजकल, तो मुझे उस चीज़ के लिए ब्लैक प्लेट चाहिए था। तो यहाँ पे देखिए कुछ वेजिटेबल भी लाई थी, गाजर, पालक। तो यहाँ पे देखिए दो दो प्लेट लिया है छोटा वाला और दो प्लेट लिया है मैंने काला वाला, मतलब बड़ा वाला। तो ये दोनों चीज़ें मुझे मिल गई। और सच बोलूँ तो बोलते हैं ना, हम मेहनत करते तो ही ये सारी चीज़ें अचीव कर पाते हैं। तो आज कहीं ना कहीं मैं मेहनत कर रही हूँ तो मैं सारी चीज़ें कर पा रही हूँ। तो यहाँ पे रेड वेलवेट मफिन्स लेके आई हूँ और भी मैंने लिया था, मतलब थोड़ी बहुत यहाँ पे देखिए शावर लेने के लिए मैं शावर जेल ही यूज़ करती हूँ, तो ये ये लिया है। और एक रॉ मैंगो का ये पल्प था, तो ये इसको डाइल्यूट करके यूज़ कर सकते हैं, तो ये मैंने एक ले लिया। और साथ में ये रैमन, क्योंकि आपको पता है मैं मुकबंग वीडियो बनाती हूँ तो मुझे रैमन वगैरह ज़रूरी है और घर में रखती ही हूँ। साथ में ये भगवान के लिए तेल, तिल का तेल लेके आई हूँ। मैं हमेशा घर में दिया तिल के तेल से ही करती हूँ। और <laughs> ये चटर पटर में लेके आई हूँ। मैंने आपको बोला ना, जो मेरा जो बिल बना है वो सब चटर पटर में। और यहाँ पे वन के जी टाइड लेके आई हूँ, क्योंकि एक किलो टाइड तो मेरा मुझे लगता है महीनों चल जाते हैं। और यहाँ पे पीनट बटर लेके आई हूँ। यानी तीन हज़ार का बिल बना है और कैसे बना है मुझे कुछ आइडिया नहीं है, क्योंकि प्लेट की ही कीमत थी। और ये देखिए ये जो इसका विनेगर गिर गया था मैंगो वाले का, ये छोटा चिली भी लेके आई हूँ मैं यहाँ पे, जो सबसे ज़्यादा स्पाइसी था ना, तो यहाँ पे बना के मिल रहा था पिकल वाला। साथ में एक चॉकलेट का पैकेट लाई हूँ। कभी कभी ऐसा होता है ना कि मीठा खाने का मन होता है, तो यहाँ पे एक चॉकलेट का पैकेट लाई हूँ। और उसके बाद से यहाँ पे ये ये क्या क्या बोलते हैं, चम्मच वगैरह लेके आई हूँ चलाने वालाने के लिए। मेरे पास छोटे वाले नहीं थे, बड़े वाले थे, इसीलिए यहाँ पे एक स्प्राइट का बॉटल लेके आई हूँ। मैंने सारा ही रात को खाली कर रही हूँ क्योंकि सुबह मुझे परेशानी ना हो। तो यहाँ पे देखिए पेयर्स का दो शावर जेल लेके आई हूँ और दो स्क्रबर लेके आई हूँ शावर जेल यूज़ करने के लिए। साथ में केचप ख़त्म हो गया था तो केचप लेके आई हूँ। और उसके बाद से मेन चीज़ जो आपको दिखानी है, जो मेट्रो से मैंने स्लिम बैग लिया था वो कैसा है ज़रूर कमेंट करके बताना। और वहाँ पे शूज़ वगैरह सारा था, आपने देखा ही। तो देखिए ये स्लिम बैग लिया है, इसका बिल भी मैं दिखा देती हूँ।
इसको पकड़ के ही मेरा छः से सात हज़ार हो गया। ये भी मुझे नाइनटीन हंड्रेड का ही पड़ा, G S T V S T पकड़ के नाइनटीन टू थाउजेंड तक पड़ा मुझे ये स्लिम बैग। कैसा है ज़रूर कमेंट करना, क्योंकि स्लिम बैग ना मुझे लेके जाने में बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है। जैसे कार्ड वगैरह रखने के लिए, मोबाइल्स वगैरह, मेरे दो दो फ़ोन होते हैं, एक छोटा ट्राईपॉड होता है जो बैग में डालने के लिए। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ और बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेकिन आप कमेंट करके बताना कि आपको कैसा लगा। तो फ़िलहाल ये मैंने लिया है तो दो हज़ार का तो मेरा यही शॉपिंग हो गया, बाकी की चीज़ें तो साइड में रह गई। आप देख सकते हो इस पर भी जीएसटी ऐड हो गया। और फाइनली अब इस वीडियो का एंड करती हूँ मीठा खा के। I hope blog अच्छा लगा हो, अच्छा लगा तो लाइक करना। मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग के साथ, और सारी चीज़ें कैसी लगी ज़रूर कमेंट करना, ठीक है। Okay bye, take care.